आइए हिंदी कक्षा दसवीं से एक पाठ लेते हैं छत्तीसगढ़ी भाषा और साहित्य से। शील के बरवे छंद। इस पाठ के रचनाकार हैं शेषनाथ शर्मा शील। शेषनाथ शर्मा शील छत्तीसगढ़ के पुराने पीढ़ी के महत्वपूर्ण रचनाकार हुए हैं। वे सात भाषा के ज्ञाता थे। सात भाषाओं में वो लिखते थे, पढ़ते थे, बोलते थे। सात भाषाओं के जानकार। संस्कृत, हिंदी, अंग्रेजी, बांग्ला, मराठी, उड़िया, छत्तीसगढ़ी, उर्दू, इतने सारी भाषाओं के जानकार थे और बड़े प्रबुद्ध रचनाकार थे। उनका जन्म छत्तीसगढ़ के वर्तमान जांजगीर जिले में 14 जनवरी 1919 को हुआ। पाठ्य पुस्तक में उनके जन्म तिथि का उल्लेख 14 जनवरी 1914 का लेख है, किंतु इसे सुधार लीजिएगा क्योंकि मैंने उनके पारिवारिक जनों से बातचीत करके इसमें संशोधन किया है। शील जी सभी भाषाओं में रचना किए। वे सहज सरल व्यक्तित्व की धनी थे। जैसे उनका व्यक्तित्व में सहजता और सरलता थी, वैसे ही उनकी भाषा भी सरल और सहज, प्रवाहपूर्ण भाषा, और वे छंदबद्ध रचना करते थे। अभी जो पाठ हम शील जी के बरवे छंद पढ़ेंगे, ये भी एक छंद है, हिंदी साहित्य का एक महत्वपूर्ण छंद है। उनकी रचनाएं बहुत सारे प्रतिष्ठित पत्र पत्रिकाओं में उस समय छपा करती थी। सुकवि, काव्य कलाधर, राष्ट्रधर्म, अग्रदूत, संगीत सुधा, विशाल भारत, ऐसे बहुत सारे राष्ट्र के जो प्रतिष्ठित पत्र पत्रिकाएं हैं उनमें उनकी रचनाएं प्रकाशित होती थी। उनके अब तक की दो रचना संग्रह प्रकाशित है और बहुत सारी रचना संग्रह उनकी अप्रकाशित भी है।
प्रकाशित रचना में उनका पहला है कविता लता और दूसरा है रविंद्र दर्शन। चूँकि रचनाकार शेषनाथ शर्मा शील जी बांग्ला भाषा के विद्वान थे, इसलिए वे शांति निकेतन से निकलने वाली एक पत्रिका के वो संपादक थे और एक पत्रिका और बंगला भाषा के शनिवारेर इस पत्रिका के सह संपादक थे। शील जी की और कुछ विशेषताएं थी जो हमारी पाठ्य पुस्तक में नहीं दी गई, दी गई है। वे प्रख्यात ज्योतिष शास्त्री थे और वैसे ही वो संगीत शास्त्री भी थे, संगीत के जानकार भी थे। उन्होंने संगीत के संबंध में भी कुछ रचनाएं की हैं और बहुत सारी पत्र पत्रिकाओं में छपी है। तो हम अभी पढ़ेंगे उनकी रचना जो कि हमारी पाठ्य पुस्तक में दी गई है, वो भैरवे छंद में है। शील जी के भैरवे छंद इस पाठ पर चर्चा करते हैं, व्याख्या भी करेंगे, इस पर विचार भी करेंगे। तो सबसे पहले तो हमको जानना पड़ेगा कि भैरवे छंद क्या है। हमने अपनी पाठ्य पुस्तक में पढ़ी है कि छंद कविता का अनुशासन है, कविता को निश्चित गति प्रदान करता है, उसको बांध के रखता है, उसमें चाहे कि भटकाव ना आए। तो दो प्रकार के छंदों के बारे में हमने जाना है। एक को कहते हैं वार्णिक छंद और दूसरे को कहते हैं मात्रिक छंद। जिसकी वर्णों से गणना होती है वार्णिक छंद, और जिनकी मात्राओं से गणना होती है वो मात्रिक छंद। तो भैरवे एक मात्रिक छंद है। भैरवे छंद में 19 मात्रा है, बारह सात, बारह के बाद यति अर्थात विराम चिन्ह, उसके बाद सात मात्रा, और अंतिम में सबसे महत्वपूर्ण जानने की बात है, अंतिम में गुरु लघु होता है। गुरु लघु जैसे आज, काज, काम, इस प्रकार के, मोर, तोर। देखिए जो अंतिम होगा, जैसे कि हम एक सुस्कत आवत हो ही भैया मोर, तो सुस्कत आवत हो ही ये बारह और भैया मोर ये सात, और जहाँ पे सात आखिरी हो रहा है उसके अंतिम में मोर, देखिए पहले गुरु और बाद में लघु। तो ये भैरवे छंद को हमको समझना पड़ेगा। आप और छंद को इसी प्रकार पढ़ के देखिए, आल्हा छंद में कितने हैं, दोहे में कितनी मात्राएं हैं, सोरठा में कितनी मात्राएं हैं, चौपाई में कितनी मात्राएं हैं, बहुत सारे छंद हैं हमारे हिंदी और संस्कृत में। तो इस छंदों के बारे में हमें संक्षिप्त जानकारी भी रखनी चाहिए ताकि हम छंद को समझते हुए पाठ को पढ़ें।
सुसकत आवत होही भैया मोर, छैहा मा डोलहा लेहो अगोर।
इसका पहला पद देखिए, सुस्कत आवत हो ही भैया मोर। हाँ, एक चीज़ और मैं बता देना चाहता हूँ, इस पाठ को तीन भागों में बांटा गया है। पहला है विदाई का भाव, दूसरा है जब कन्या विदा होके ससुराल चल देती है तो ससुराल में जब जाती है तो उसे मैके का याद आती हैं, मैका को स्मरण करती हैं, और कभी-कभी वो मैका जाती है तो ससुराल का उन्हें आती हैं। तो इस प्रकार इसको तीन भागों में बांटा गया है। तो इसका पहला भाग है विदाई का। तो विदाई वाले भाग में छह पद हैं। तो इसका पहला पद है सुस्कत आवत हो ही भैया मोर, और छैहा माँ डोल्हा लेहू अगोर। विदाई हो कन्या की हुई, अब कन्या विदा होके जा रही है। पहले डोल्हा, डोल्हा माने देखिए, डोल्हा मतलब जो डोले को कांध में लेकर जाते थे उसको डोल्हा कहते थे। एक फिल्म आ, आप लोगों ने उसके गीत सुने भी होंगे, चलो रे डोला उठाओ कहार, पिया मिलन की रूत आई। तो ये डोला है। पहले कन्या का विदा करते थे तो डोला में कहार लोग उसको बैठाते थे और उसको खान में उठाते थे डोले को और ले जाते थे। आज तो कार में जाते हैं या और साधन, कई साधन हैं जिसमें कन्या की विदा होती थी। पहले साधन इस ढंग से नहीं थे तो डोले से कन्या की विदाई होती थी। तो कन्या कहती है कि भैया डोल्हा, डोले उठाने वाले मेरे भाई आ रहे होंगे, थोड़ा थोड़ी सी प्रतीक्षा कर लेना। अगोर, अगोर लेना अर्थात प्रतीक्षा कर लेना, अगोर लेना। कैसे आ रहे होंगे? सुस्कत आवत हो ही, सुसकना ऐसे रोने का भाव, वो खुल के नहीं रो रहा है परंतु अंदर अंदर वो रो रहा है। सुस्कत आवत होई, मेरा भाई सुस्कत आ रहा होगा, भाई डोलहा, भाई डोले उठाने वाले, थोड़ा आप रुकिए, थोड़ी सी प्रतीक्षा कर लीजिए। कहाँ प्रतीक्षा कर लीजिए? तो कहता है छैहा माँ डोलहा, छाँव में, किसी छाँव के स्थान पे आप प्रतीक्षा कर लीजिए, मेरे भाई सुसकते हुए आ रहे होंगे। इसका दूसरा पद हम देखते हैं।
बहुर पिरोहिल ननकी बहिनी मोर, रो रो खोजत होही खोरन खोर।
बहुत पिरोहिल ननकी बहिनी मोर, बहुत पिरोहिल ननकी बहिनी मोर, रो रो खोजत होही खोरन खोर। बहुत पिरो पिरोहिल, बहुत प्रेम करने वाली, बहुत मया करने वाली मेरी छोटी बहन है, वो बहुत प्रेम करने वाली है। वो मुझे, मेरी विदाई हो गई, अब वो रो रो के मुझे खोज रही होगी। कहाँ खोज रही होगी? खोरन खोर, खोर गलियों में, खोर माने गली, गलियों में खोज रही होगी। मेरी छोटी बहन, मेरी ननकी बहन, मेरी छोटी बहन जो बहुत मुझे प्रिय है, जो मुझसे बहुत प्रेम करती है, वह रो रो के मुझे गलियों में खोज रही होगी।
तुलसी चौरा मा देव सालिग्राम, मई के ससुर पूरन करिहो काम।
तीसरा पद है तुलसी चौरा माँ देव सालिग्राम, तुलसी चौरा माँ देव सालिग्राम, मई के ससुर पूरन करिहो काम। वो अपने तुलसी चौरा को याद करके कहती है कि तुलसी चौरा में रखे हुए देवता, देवता कौन? शालिग्राम। शालिग्राम क्या है? एक छोटा सा ऐसे शिवलिंग जैसे बहुत छोटा सा होता है। वास्तव में शालिग्राम को विष्णु जी माना जाता है, शालिग्राम को विष्णु माना जाता है, जिसको हम लोग तुलसी चौरा में रखते हैं। आप अपने बुजुर्गों से पूछिए कि शालिग्राम क्या है, और यदि आपके घर में या आपके आसपास के किसी घर में या किसी पंडित ब्राह्मण के घर में जाके पता करिए और देखिए शालिग्राम क्या है। तो कह विदा हो के जाते हुए वो कन्या कहती है तुलसी चौरा माँ देव शालिग्राम, हे तुलसी चौरा में रखे हुए देवता शालिग्राम, तुलसी चौरा में रखे हुए हमारे देव, हमारे देवता शालिग्राम, आप मैके ससुर पूरन करियो काम। मैके का और ससुराल का दोनों को काम, दोनों दोनों स्थान के काम को सिद्ध करना, पूरन करना, पूर्ण करना अर्थात सिद्ध करना, सफल करना।
पूरन करना काम, पूरन करिहो काम, पूरा आप कर, कर, करिएगा। ये अपने देवता से भी वो स्मरण करके अपने देवता को, कौन से देवता को, जो तुलसी चौरा में हम शालिग्राम की स्थापना किए हैं, उस शालिग्राम को संबोधित करते हुए वो विदाई हुई कन्या कहती है कि हे तुलसी चौरा के, के देवता शालिग्राम, मेरे मैके और मेरे ससुराल दोनों के कार्य को पूर्ण करना, सिद्ध करना, सफल करना।
अंगना कुरिया खोजत होही गाय, बछरू मोर बिन कांदी नहीं खाए।
अंगना कुरिया खोजत होही गाय और बछरू मोर बिन कांदी नहीं खाए। ससुराल जा रही है, विदा हो गई कन्या की। कन्या क्या सोचती है? अंगना कुरिया खोजत होही गाय, गाय घर की गाय मुझे ढूंढ रही होगी। कहाँ ढूंढ रही होगी? अंगना में ढूंढ रही होगी। कुरिया, कुरिया माने कमरा, कमरा में ढूंढ रही होगी कि कहाँ गई, कहाँ गई। यह सोचकर गाय मुझे अंगना कुरिया में खोज रही होगी। और बछरू मोरबिन, बछरू अर्थात बछड़ा, मोरबिन मेरे बिना कांदी नहीं खाए। कांदी अर्थात घास, घास नहीं खाता वो जो बछड़ा है वो मेरे बिना घास नहीं खाता। कैसे करी परिकल्पना। देखिए आप अभिज्ञान शकुंतलम पढ़ेंगे, कभी मिले आपको तो पढ़िए अभिज्ञान शकुंतलम, जो कालिदास की एक महत्वपूर्ण रचना है। उसमें भी जब शकुंतला की विदाई होती है तो शकुंतला ऐसे ही विचार करती है। तो अंगना कुरिया खोजत हो ही गाय और बछरू मोर बिन कांदी नहीं खाए।
मोर सुरता मा भैया दुख झन पाए, सुरुर सुरुर झन दाई रोवे हाय।
मोर सुरता मा भैया दुख झन पाए और सुरर सुरर झन दाई रोवे हाय। मोर सुरता मा भाई भैया दुख मत पाए, ऐसी परिकल्पना करती है। मेरे याद करके, मुझे याद करके, भैया मुझे याद करके दुख ना पाए, ऐसी मेरी परिकल्पना है। और दाई अर्थात माँ सुरर सुरर कर रोए मत हाय। मुझे ऐसे लगता है कि मुझे याद करके मेरी माँ रोएगी, सुरर सुरर के रोएगी, तो वो कहती कि ना रोए, ऐसी परिकल्पना है, ऐसी इच्छा है, ऐसी इच्छा करती है। तो मुझे याद करके मेरी याद में भैया दुख ना पाए और मेरी माँ सुरर सुरर कर, सुरर सुरर कर याद कर करके ना रोए।
तिया जनम के पोथी मा दुई पान, मई के ससुर बीच मा पातर पान।
तिया जन्म के पोथी मा दोई पान, मई के ससुर बीच मा पातर प्राण। तिया जन्म अर्थात तिरिया जन्म, तिरिया माने स्त्री, स्त्री जन्म के पोथी, पोथी माने पुस्तक में दो पन्ने हैं। वो दो पन्ने कौन कौन से हैं? मैका और ससुराल, दो पन्ने हैं इसके, और दोनों के बीच में स्त्री का प्राण कैसे होता है? पतला हो जाता है। पी पर पान सरिस मन डोला, देखिए पत्ते के समान डोलता है। पत्ता आप देखते हैं ना, पत्ता कितना पतला होता है और डोलते रहता है। उसी प्रकार स्त्री का मन कभी ससुराल के पक्ष में और तो कभी मैके के पक्ष में होता है। इसलिए कवि ने लिखा है कि तिया जन्म के पोथी माँ दोई पान और मई के ससुरे बीच पातर प्राण। स्त्री जन्म के पुस्तक में दो पन्ने हैं, पहला पन्ना है मैका और दूसरा पन्ना है ससुराल, और इस दोनों पन्ने के बीच में कन्या या स्त्री का प्राण दुबला होते जाता है। उनकी मन कभी इधर तो कभी उधर हो, होते रहता है। इस पाठ के दूसरे खंड को देखते हैं। दूसरा खंड अर्थात ससुराल में मैके के सुरता। पहला पद इसका, यहाँ परे है आज राउत हाट, यहाँ परे है आज राउत हाट, अरे कौआ बैठ के कौरा बांट। यहाँ आज अर्थात ससुराल में आज राउत हाट है। राउत हाट अर्थात यादवों का बाजार। अरे कौआ, कौआ को संबोधित करके कहती है, अरे कौआ बैठ के कौरा बांट, कौरा बांट मतलब चारा बांट। पहले एक मान्यता थी, जब कौआ छत पर आकर चारा, मैंने दो कौआ आते थे, एक अपने चोंच से दूसरे के चोंच पे कुछ खाने की वस्तु डालता था, उसको बोलते बोलते थे चारा बांटना। यहाँ पर उन्होंने लिखा है कवि ने कौरा बांटना, कौरा और चारा, तो ये इसका अर्थ होता। तो कहती है अरे कौआ बैठ के, अर्थात मेरे छत में बैठ के, हमारे छत में बैठ के तू चारा बांट, तू चारा बांटेगा तो मेहमान अर्थात मैके पक्ष से कोई आएगा। देखिए कितना सुंदर भाव। यहाँ परे है आज राउत हाट, अरे कौआ बैठ के कौरा बांट, अरे कौआ तू बैठ के चारा बांट, बैठ के कौरा बांट। दूसरा पद है इसका, दोनों गांव के देव करो सहाय, मोर लेवाल जुच्छा कभू झन जाए। दोनों गांव के देवता अर्थात दोनों गांव के देवता करो सहाय, मुझे मेरी सहायता करो। दोनों गांव की देवता मेरी सहायता करो। क्या सहायता करो? तो नीचे पद में है कि मोर लेवाल जुच्छा कभू झन जाए। मोर लेवाल, मुझे जो लेने के लिए आ रहे हैं, मेरे भाई या मेरे पिता या कोई भी यहाँ से ले जाने के लिए, यहाँ से विदा करा के ले जाने के लिए जो आ रहे हैं, वे खाली हाथ ना जाए। जुच्छा अर्थात खाली, जुच्छा अर्थात खाली ना जाए। कभी कभी होता है ना कि लेवाल आते हैं और ससुराल वाले पक्ष वाले कह देते हैं कि नहीं भाई अभी तो हम नहीं भेज सकते, फला फला कारण है, आप बाद में आइए या बाद में हम भेज देंगे। तो वो स्त्री कहती है अपने देवताओं से, दोनों गांव के देवता, अपने मैके के देवता और अपने ससुराल के देवता से प्रार्थना करते हुए कहती है, दोनों गांव के देव करो सहाय, दोनों गांव के देवता मेरी सहायता करो कि जो मेरे लेवाल आने वाले हैं, मुझे ले आने के लिए आने वाले हैं, वे कभी भी, कभू वने कभी भी जुच्छा अर्थात खाली हाथ ना जाए, मुझे बिना लिए ना जाए, ऐसे प्रार्थना करती हैं। इसका तीसरा पद देखते हैं। यहाँ हावय कबरी दोहिन गाय, यहाँ हावे, यहाँ हावय कबरी दोहिन गाय, ननकी वहाँ गोरस बिन नहीं खाए। यहाँ अर्थात ससुराल की बात करते हुए कहती है कि यहाँ दोहिन गाय है, अर्थात दूध, यहाँ कबरी गाय की कई रंग होती है ना, कोई सफ़ेद रंग की होती है जिसको धौरी गाय कहते हैं, जो काले रंग की होती है उसको काली गाय कहते हैं, जो लाल रंग के होते हैं उसको लाली गाय कहते हैं, और जो चितकबरे होते हैं उसके, उसको कबरी गाय कहते हैं। तो कवि लिखते हैं, और वो ससुराल जो गई है, ससुराल में जो बेटी को विदा कर दी है और बेटी और बहू बन के वहाँ गई है, वो कल्पना करके कहती है कि यहाँ तो कबरी गाय है, दोहिन कैसी है तो दोहिन है, दूध देने वाली है, और वहाँ ननकी वहाँ गोरस बिन नहीं खाए। ननकी अर्थात छोटी बहन, मेरी छोटी बहन वहाँ बिना दूध, गोरस अर्थात गोरस, गो माने गाय, रस माने दूध, गोरस दूध के बिना खाना नहीं खाती। इसका अंतर्भाव ये है कि पहले बेटी को हम विदा करते थे तो टिकावन में, जिसको आजकल दहेज लोग भी कह देते हैं, उपहार में गाय देने की प्रथा थी। तो उसको याद करके कहती है यहाँ कबरी गाय है और जो दूध देने वाली कबरी गाय है, किंतु वहाँ मेरी छोटी बहन, मेरी छोटी बहन, मेरी प्यारी बहन, मेरी ननकी बहन बिना दूध के दूध के बिना खाना नहीं खाती। चलिए अब अगला पद देखते हैं, चौथा पद। भैया आई कुलकत रांधे खीर, हाय विधाता कैसन धरौं धीर, हाय विधाता कैसन धरिहौं धीर। भैया आई कुलकत, भाई प्रसन्न मन से आए हैं, मैं कैसे धीरज धरूं। आखिरी कहता है भैया कुलकत प्रसन्न मन से आए हैं और मैंने खीर बनाई है, रांधे खीर, खीर पकाए हैं, और हाय विधाता कैसन धरी हूँ धीर, हे विधाता मैं कैसे धीरज धरूं, मेरे भाई प्रसन्न मन से आए हुए हैं और खीर बना हुआ है। हे विधाता, हे प्रभु, ईश्वर से प्रार्थना करते हैं, हे प्रभु मैं कैसे धीर धरूं, कैसे धीरज धरूं। अगला पद है पानी छुईस न झोंकिस चोंगी पान, पानी छुईस न झोंकिस चोंगी पान, हाय रे पोथी धन रे कन्यादान। बहुत गंभीर भाव है इसमें, इसको समझना पड़ेगा। पानी छुईस न झोंकिस चोंगी पान। क्या परंपरा थी पहले? एक रूढ़ परंपरा थी कि कन्या के घर में पिता या भाई जाते थे तो वहाँ भोजन नहीं करते थे, वहाँ का जल नहीं ग्रहण करते थे, वहाँ कुछ खाते पीते नहीं थे। इसको कन्या कहती है, ससुराल में मायके के बारे में सोचती है, भाई मेरे प्रसन्न मन से आए किंतु पानी छुईस न झोंकिस चोंगी पान, न वो पानी को छुआ और न ही देते हैं उसको लेना, लेना झोंकिस मने लिए, और न ही चोंगी अर्थात बीड़ी, पान और पान, पान और बीड़ी दिए उसको भी उन्होंने नहीं लिए। लेने के लिए तो आए हैं और बड़े प्रसन्न मन से आए हैं, लिवाने के लिए आए हैं, किंतु आने के बाद भी ना ससुराल का पानी छुए और ना ही वे बीड़ी और पान जो दिए उसको ना लिए। हाय रे पोथी धन कन, रे कन्यादान। पोथी अर्थात विधान, परंपरा, नियम। ये कैसे, कैसा नियम है, ये कैसा विधान है ये कन्यादान के बाद, ये कन्यादान कैसा है कि भाई आता है, ना पानी पीता है और ना ही बीड़ी लेता है, ना पान लेता है। ये कैसे, कैसा कन्यादान है, किस तरह का कन्यादान है, किस तरह की पोथी विधान है। हाय रे पोथी धन रे कन्यादान, हे पोथी हे विधान, यह धन, धन कन्यादान कैसा कन्यादान है। अगला पद देखते हैं। मोर संग माँ नहावै सूते खाए, मोर संग माँ नहावै सूते खाए, ते भाई अब लकठा नहीं आए। लकठा अर्थात नजदीक, लकठा अर्थात नजदीक, पास, निकट। मोर संग, मेरे संग, जो भाई, मेरा जो छोटा भाई है वह मेरे साथ नहाता था, मेरे साथ सो, सोता था, मेरे साथ खाता था, वो छोटा भाई अब क्या मेरे पास नहीं आता। लकठा ते भाई अब, वो भाई अब लकठा पास माँ नहीं आए, पास में नहीं आता, वो भाई अब मेरे पास में भी नहीं आता। क्या हो गया, मैं ससुराल गई तो इत, क्या इतना पराया हो गया, क्या मुझे इतना पराया समझते हैं, या क्या वो भाई मेरे, बहुत सारे भाव दे सकते हैं, इसके बहुत सारे भाव हम निकाल सकते हैं। या वो भाई मुझे पराया समझता है क्या, या वो भाई अब संकोच करता है क्या, मैं ससुराल चली गई उसके कारण। ये कन्या के मन का एक विकल्प को कवि चित्रित करता है। भाई आधा प्रगट आधा लुकाए, अगला पद, भाई आधा प्रगट आधा लुकाए, और ठाढ़े मुड़ मुड़ देखे रहिथे हाय। भाई आधा प्रगट आधा लुकाए, वो छोटा भाई है, आधा प्रकट होता है और आधा लुकाए अर्थात छिप जाता है। क्यों ऐसे करता है, ये समझ से परे है। सं, क्या संकोच करता है या और कुछ उसके मन में है, या मेरी पहनावा को देखकर, पहले मैं घर में ऐसी रहती थी, अब मैं घूंघट ली हूँ, साड़ी पहनूं, ये बहुत सारे भाव हो सकते हैं, बहुत सारे इसके अंतर्भाव है। ये अंतर्भाव को हम, अ, और समझ सकते हैं, अंत-, कुछ भी समझ सकते हैं, बहुत सारे विकल्प ला के समझ सकते हैं। तो भाई आधा प्रगट आधा लुकाए, वो भाई मेरा प्यारा भाई जो मेरे साथ खाता था, मेरे साथ सोता था, मेरे साथ नहाता था, वो लकठा नहीं आता, और अब आधा प्रगट, कभी दिखता है और कभी छुप जाता है।
कहीं दिखता है और कभी छुप जाता है। और ठाढ़े और खड़े होकर मुड़ मुड़, पुस्तक में मुड़ मुड़ लिखा है, वो मुड़ मुड़ हो सकता है या मुड़ मुड़ भी लिखा है तो उसका अर्थ होता है मुड़ मुड़ कर देखता है, देखते रहता है। हाय वह भाई मुझे क्या हो गया कि वह मुझे मुड़ मुड़ कर देखते रहता है। चलिए अब अगला खंड लेते हैं।